हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो आ चानल टेक मंजल दोस्तो नॉइज ने अपने ब्रैंड न्यू एरबड्स जिनका नाम है नॉइज बर्ड्स वीएस वन जीरो फ्री मार्केट में अनाउंस कर दी हैं और दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यह आएंगे कि कौनसा येरबड्स बेस्ट है 1500 के अंडर और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि क्या इन एरबड्स को लेना वर्थ रहेगा या नहीं और दोस्तो एक हिंट में आपको देना चाहूंगा कि यह एरबड्स अंडर 1500 काटेगरी में लाये करते हैं और बजट आपको बताना चाहूंगा इन एरबड्स के कुछ अमेजिंग फीचर और स्पेसिफिकेशन सबसे पहले दोस्तो अगर साउंड क्वालिटी की बात करें तो सबसे पहले आपके दिमाग में आ रहा होगा कि इस एरबड्स में कितने ड्राइवर्स आ जाते हैं तो मैं आपको दोस्तो बताना चाहूंगा कि इन एरबड्स में 10 mm के ड्राइवर्स दिये नॉइज ने क्योंकि दोस्तो लास्ट टाइम जब नॉइज ने अपने एरबड्स प्लस में 6 mm के ड्राइवर्स दिये तो मैं काफी ज्यादा डिसपॉइंट हुआ था क्योंकि अंडर 1500 की बजट क ड्राइवर्स काफी सफिशेंट है और मेरे इसाब से आपको डिसेंट साउंड कॉलिटी मिल जाएगी दोस्तो इस मामले में नॉइज में इस बार डिसेंट काम किया है और दोस्तो अगर बात करें इसके बैटरी बैकप की तो इन एरबड्स में आपको 18 तक का बैटरी बैक बी केबल दे देते हैं लेगिन दोस्तो माइक्रो यूएसबी पोर्ट आज के टाइम पर बिल्कुल भी सफिशेंट नहीं है आज के टाइम पर एक मिनिममम नेसेस्टी होती है टाइप सी पोर्ट देना 1500 से नीचे के बजट क्या टेकरी में भी क्यूंकि 90% इयरबड्स आज ब्लुटूथ वर्जन नॉइज ने भी तक मेंशन नहीं किया लेकि मेरे इसाब से मोश्ट पॉबड़ी इन एरबड्स में ब्लुटूथ वर्जन 5.0 और उसे साब से दोस्तों इन एरबड्स में आपको काफी अमेजिंग लाग फ्री एक्स्पीरेंस मिल जाएगा कनेक्ट इसे लिए करते हैं कि किस जगा पर आपको टच करना पर आप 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 केंट्रोल complex को एकसे कर पाते हैं और दोस्तों वोईस एससिसेंट भी आप टच गंट्रोल गे त्रू अठीज कर पाएंगे तो आप Google Assistant और Siri से अपने सारे काम करवा सकते हैं जो आपकी डे टूड लाइफ में होते हैं तो दोस्तो इस मामले में एयरबट्स काफी डीसेंट लगे मुझे क्योंकि दोस्तों इसमें आपको टच कंट्रोल सारे मिल रहे है टाइप सी पोर्ट मिल रहा है और हाइपर सिंग टेखनोलोजी मिल रही है और साथ यसाथ 10 mm के ड्राइवर्स मिल रहा है ये प्राइस की बात करें तो दोसो ये earbuds launch हो रहे हैं 1499 रुपीज में, जी हां दोसो एग्जैक्ट 15St रुपे में noise ने budget category को टारगेट करते हुए ये earbuds launch की हैं और उसी सापसे इसके features काफी decent है, मैं बहुत जादा अच्छे हैं, बहुत जादा बुरे तो नहीं कहूंगा, लेकिन sufficient and decent features noise ने इस category में दिये हैं और इसका original price noise ने दर mention कि around 2,999 यानि की 3,000 रुपे की MRP in earbuds की, और आपको launch offer में 14.99 के मिल रहे हैं और इसलिए दोस्तों मैं launch से पहले आपके लिए वीडियो ले आता हूं, ताकि दोस्तों अगर आप कोई भी अच्छा product buy करना चाहते हैं, कि इसी भी reputed brand का, तो इसलिए मैं आपके लिए वीडियो ले आता हूं, ताकि वो आपका launch offer मिसना हो, क्योंकि आजकर जित्ते भी latest products launch ह offer पे launch होते हैं, और बाद में जाके उनका price बढ़ जाता है, और आपको बहुत time बाद किसी sale का वेट करना पड़ता हूं, तो इस मामले में दोस्तों काफी दिक्कत हो जाती है, तब तक एक नया product आ जाता है, इसलिए सबसे बेस्ट अगर आपको एक urgent requirement है किसी product को बाय करने क हैं, इसका जवाब आपको दोस्तों अभी मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों noise के अलावा भी काफी सारे brands है आज के time पर जो की competitive earbuds similar brand पे launch कर चुके हैं, और अगर बात करें दोस्तों कुछ latest earbuds के बारे में, जैसे कि दोस्तों boat air dopes 141, realme buds q2 neo, तो इन सब earbuds में आपसे इससे काफ आप से उन एर बर्ट को बाय कर सकते हैं, लेकिन अगर दोस्तों आप एक final verdict चाते है कि कोईसा best yearbird है 1500 के अंडर, तो दोस्तों इसका जवाब मेरा हमेशा यही रहता है, अभी के time तक TrueBuds S1, जी हाँ, TrueBuds S1 1500 से नीचे जो features आपको देते हैं, दोस्तों वैसे features आपको कोई भ 2 hours तक का battery backup किसी earbird में 1500 से कम price में, एकलौता brand TrueBuds ही देता है, जो कि दोस्तों TrueBuds S1 में आपको मिल जाता है, और साथ ही साथ दोस्तों, अगर कुछ और features की बात करें तो आपको ENC मिल जाता है, pod mics का support मिल जाता है, और साथ ही साथ gaming mode भी मिल जाता है, तो दोस्तों, बिलकुल बारे में, और साथ ही साथ 200 इन earbird का launch date, price offer, और साथ ही साथ इनका comparison, latest earbird के साथ, और 1500 से नीचे के best earbird के साथ, आपको सारी details मैंने बता दिया है, और नीचे description में आपको links मिल जाएंगे, categorized manner में, आप easily अपनी budget के हिसाप से best earbird या smart watch इसको खरीज सकते हैं, नीचे मैंने description मे organized way में link दिया हुआ है, तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो जरूर इस वीडियो को like करिए, और अपने दोस्तों के साथ share करिए, नीचे comment section में आप कोई भी doubt पूछ सकते हैं, within 24 hours आपके comments का reply कर देते हैं, और दोस्तों हमारे channel पे बहुत जल 10,000 subscribers होने व को मच जाईएगा, तो दोस्तों हमारे channel पे आपको latest budget products का best content सबसे पहले YouTube पे मिल जाएगा, जैसा दोस्तों आप देख सकते हैं, boat air dobs 141, realme birds wireless 2, boat air dobs 501 ANC, boat की brand new smart watch, boat watch delta की भी सारी details मैंने इस वीडियो में बताईए, boat free ports pro, realme watch 2, noise color fit ultra, fire bolt की mercury smart watch, realme watch 2 pro जो की दोस्तों one of the best smart watch होने वाली है, अपने आने वाले time में, तो दोस्तों इन सब वीडियो को जाके आप check out करिए, काफी प्यार दे रहे हैं दोस्तों आप हमारे channel पे इसी तरह से प्यार देते रहे हो, और इन सब वीडियो को भी check out करिए, जित्ते भी latest products market में launch होने वाले है, Amazon Prime Day या Flipkart पे, स सारी deals और offers हमारे channel पे सबसे पहले आजेंगे, तो जरूर टेक मंजिल को subscribe करिए,